लिस्ट बनानी शुरू करें, सिर्फ लिखते जाए, ये होता है तो मन हिलता है, ये होता है तो मन हिलता है, ये होता है तो मन हिलता है, तो बड़ी लिस्ट बनती जाएगी। और जो अच्छी बात है, क्योंकि एक बार लिस्ट बन गई ना कि कारण क्या है। जैसे दुनिया में भी अगर कोई बीमारी होती है तो पहले ये देखा जाता है क्या खाने पीने से ये हुआ था, किस कारण से ये हुआ था। एक बार कारण मिल जाए तो निवारण करना बहुत आसान है। सारी बातों का मूल कारण, अगर कोई बात या अगर कोई व्यक्ति मेरे अनुसार न हो, किसी को कुछ करने के लिए कहा, पूरा नहीं किया, किसी को कुछ कहने के लिए कहा, काम नहीं किया, किसी को कुछ बदलने के लिए कहा, उसने नहीं किया, चाहा था कुछ और, हो रहा है कुछ और, तो परिस्थिति जब हमारे अनुसार नहीं होती, चाहे वो परिस्थिति परिवार है, बच्चे हैं, पढ़ाई है, काम है, धन है, सेहत है, या सारा दिन की छोटी-छोटी बातें हैं, जब कोई बात हमारे अनुसार नहीं होती है तो हमारा मन परेशान हो जाता है। तो मतलब हमारे मन की स्थिति किस पर आधारित हो गई? हमारे मन की स्थिति किस पर आधारित हो गई? हाँ, हमारे मन की स्थिति किस पर आधारित हो गई? परिस्थिति पर आधारित हो गई, है ना? चलो दो हाथ आगे करो ऐसे, ठीक है। जो ये वाला हाथ है ये है परिस्थिति, ये है लोग, ये है लोगों का व्यवहार, ये मेरे अनुसार नहीं है, ठीक है। और जो दूसरा हाथ है ये है मेरे मन की स्थिति, ठीक है। ये है परिस्थिति, ये है मेरे मन की स्थिति। अब हमने कहा जब परिस्थिति मेरे अनुसार नहीं है तो मेरे मन की स्थिति हिल जाती है। तो इसका मतलब क्या हुआ? मेरे मन की स्थिति किस पर आधारित हो गई? मेरे मन की स्थिति किस पर आधारित हो गई? परिस्थिति पर आधारित हो गई। क्या ऐसा हो सकता है कि परिस्थिति हमेशा मेरे अनुसार हो? नहीं हो सकता। क्या ऐसा हो सकता है कि लोग मेरे अनुसार हो? क्या ऐसा हो सकता है कि मेरे बच्चे हमेशा मेरे अनुसार हो? मतलब ये वाला हाथ तो मेरे अनुसार हमेशा हो नहीं सकता। क्या ये हो सकता है कि मेरा मन मेरे अनुसार हो? क्या ऐसा हो सकता है कि मेरा मन मेरे अनुसार हो?
क्या ये ऐसा हो सकता है कि मेरा व्यवहार मेरे अनुसार हो? हो सकता है या नहीं हो सकता? क्या ये हो सकता है कि मुश्किल परिस्थिति में मन शांत रहे? क्या ये हो सकता है? कैसे करना है तो वो तो बाद में सोचेंगे। हो भी सकता है या हो ही नहीं सकता? किस किस को लगता है कि मुश्किल परिस्थिति में मन शांत रह सकता है? अगर हम ध्यान रखेंगे तो वो बाद में देखेंगे, लेकिन हो भी सकता है कि हो ही नहीं सकता। किसको लगता है हो सकता है? वेरी गुड। तो चलो काम हो तो सकता है ना, पहले तो पता होना चाहिए काम हो सकता है कि नहीं हो सकता, नहीं तो ऐसे ही चले मेहनत करने, क्यों करें मेहनत। क्या ये हो सकता है कि कोई हमारे से अच्छे से बात नहीं करे, हम फिर भी उससे अच्छे से बात करें? क्या ये हो सकता है? हो सकता है? माते हो सकता है? हो सकता है पक्का। क्या ऐसा हो सकता है कि कोई बार-बार हमसे अच्छे से बात नहीं करे, फिर भी हम बार-बार अच्छे से बात करें? क्या ये हो सकता है? हाँ? कोई नहीं, नहीं, मुश्किल या सहज की तो बात ही नहीं हो रही है अभी, तो बात सिर्फ ये हो रही है हो सकता है कि नहीं हो सकता। हमें ये पता होना चाहिए क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता, फिर देखेंगे कि मुश्किल है या सहज है, फिर देखेंगे करना कैसे। पहले तो ये पता होना चाहिए हो सकता है या नहीं हो सकता है। कोई हमसे गलत बात करे, हम अच्छे से बात कर सकते हैं, हो सकता है? पहले एक बार हो सकता है। कोई गलत बात करे, हम अच्छे से बात करें, हो सकता है? अब पहले हाथ उठाओ, किसको लगता है हो सकता है? अच्छा, एक बार तो हो सकता है, तीन बार हो सकता है? तीन बार हो सकता है? एक बार अगर हो सकता है तो क्या तीन बार हो सकता है? हो सकता है? हो सकता है? पांच बार हो सकता है? सारा कुछ, सारी बात का निर्णय हमें लेना है कि हम कितनी बार कर सकते हैं। अगर कोई भी चीज एक बार हो सकती है, अगर कोई भी चीज एक बार हो सकती है तो वो कितनी भी बार हो सकती है। लेकिन हम क्या करते हैं, एक बार करने के बाद, चलो ज़्यादा से ज़्यादा दो बार करने के बाद हम कहते हैं बार बार मैं क्यों अच्छे से बात करूं? ऐसा नहीं है कि मुझे आता नहीं है करना, बट मैं क्यों करूं?
तो बीच में कौन आता है? मेरा अहंकार। वो अहंकार कहता है मतलब मैंने ही बार बार अच्छे से बात करनी है क्या? और क्योंकि मेरा अहंकार कहता है कि मुझे क्यों अच्छे से बार बार बात करनी है, तो मैं अच्छे से बात करना बंद कर देती हूँ। और जैसा सामने वाला व्यवहार करता है हम भी वैसा व्यवहार करना शुरू कर देते हैं। और जैसे हम वैसा व्यवहार करना शुरू कर देते हैं, हमारी खुशी क्या होने लगती है? हमारी खुशी क्या होने लगती है? वो ख़त्म होने लगती है। हमारी सेहत पर उसका असर होने लगता है। हम चिड़चिड़े से हो जाते हैं, ज़ोर ज़ोर से कभी बोल देते हैं, कभी कुछ गलत बोल देते हैं। और जब हम ऐसा करते हैं तो हम कहते हैं ये सब कुछ किसकी वजह से? क्योंकि वो गलत बात कर रहे थे। आखिरी बार आपसे किसने गलत तरीके से बात की थी वो देखो, किसने आपके साथ गलत व्यवहार किया था वो देखो, सामने लेकर आओ मन पर, क्या बोला था उन्होंने, कैसे किया था, अकेले में बोला था या सबके सामने बोला था, और जब उन्होंने ऐसा बोला था तो हमने कैसे व्यवहार किया था। वो अपना व्यवहार कर रहे थे, हम अपना व्यवहार कर रहे थे। वो खुश नहीं थे इसीलिए गलत व्यवहार कर रहे थे। उनका मन अशांत था इसलिए गलत व्यवहार कर रहे थे। उनका मन परेशान था इसलिए गलत व्यवहार कर रहे थे। क्या हम सही व्यवहार कर रहे थे? उनकी खुशी के जिम्मेवार वो थे, हमारी खुशी के जिम्मेवार हम थे। उनका व्यवहार हमारी खुशी नहीं ला सकता था, हमारा व्यवहार हमारी खुशी ले गया। वो जब दिखता है ना, ये उनका व्यवहार है। ये बात हमें बहुत बहुत पक्की करनी है। दिन में दिन में अगर पांच लोग मिल जाएं जो हमारे अनुसार व्यवहार न करें, हमारे अनुसार कर्म न करें, अगर दिन में पांच लोग मिल जाएं और वो जब गलत करें तो हम भी गलत करें, तो हमने दिन में पांच बार गलत व्यवहार कर दिया। और पांच बार गलत व्यवहार करके हमने अपनी शक्ति को क्या किया? अपनी शक्ति को क्या करते गए? गवाते गए, गवाते गए, गवाते गए।